Hello everyone, Sharde Mathematics में आपका स्वागत है। आज के इस Lecture में हम numerical analysis के इम्पोर्टेंट टॉपिक factorial notation के बारे में पढ़ेंगे। बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है, तो आप बिल्कुल भी वीडियो की स्किप ना करें। और अगर आपने numerical analysis के पहले के Lecture नहीं देखे हैं तो आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं, या फिर मैं इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगी, आप वहां से जाकर भी देख सकते हैं। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो आइए अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो factorial notation क्या होता है ये, तो ये किससे डिफाइन होता है? देखिए, ये जो x की पावर ब्रैकेट में n, हम इसको किससे में लिख देते हैं, x की पावर n को ब्रैकेट में लिख देते हैं। तो इसको हम क्या बोलेंगे, ये जो हमारा फंक्शन है x, वो क्या है, हमारा एक फैक्टोरियल फंक्शन है। ये क्या है हमारा फैक्टोरियल फंक्शन। ये जो x है वो हमारा क्या कहलाएगा, फैक्टोरियल फंक्शन, ठीक है। या फिर हम इसको बोल भी सकते हैं factorial polynomial of degree n, degree n का फैक्टोरियल पॉलिनोमियल। ये कैसे डिफाइन होता है, इसकी वैल्यू क्या निकल कर आती है, क्या होती है इसकी वैल्यू, देखिए x की पावर n हमारा किसके इक्वल में होता है, तो x ब्रैकेट में n, ये हमारा फैक्टोरियल n है, तो कितना हो जाएगा ये, जब हम इसको खोलते हैं तो हमारा होता है x, x की पावर x माइनस h, इसमें से h माइनस कर देते हैं, ठीक है, फिर x माइनस टू एच, ये हमारा एक कांस्टेंट डिफरेंस है h जो है, फिर x में से थ्री एच माइनस करते हैं और डॉट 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 ये हमारा कहाँ तक जाता है, x minus n minus one h तक। इसकी जो वैल्यू है वो कहाँ तक जाएगी, n माइनस वन एच तक, ठीक है। ये आपका जो फैक्टोरियल फंक्शन है उसको खोलने का तरीका है। तो अगर x की पावर ब्रैकेट में n है तो ये क्या हो जाएगा, सबसे पहले x लिखेंगे, फिर x माइनस एच, फिर x माइनस टू एच, फिर ये हमारा कहाँ तक जाएगा, n माइनस वन एच तक, ठीक है। अब क्या है, अगर हम हमने h की वैल्यू वन ले ली, इफ h इक्वल वन, अगर हमारी h वन है तो, तो ये क्या हो जाएगा, x ब्रैकेट में n, x की पावर इक्वल ये हो जाएगा x और x h की जगह वन लेंगे तो x minus one, x minus two, dash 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 x minus n, अब मैं माइनस का मल्टीप्लाई इसमें कर देती हूँ तो ये हो जाएगा एन प्लस वन, एच की जगह हमारा वन है ही है, ठीक है। तो हम इसे इस तरीके से लिख सकते हैं। अब एक हमारा इन्हीं factorial notation का एक तो हमारी थ्योरम भी है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में भी आ जाती हैं। तो देखिए पहले हमारा जो थ्योरम है वो क्या है, फॉर्मूला ही मान लीजिए आप इसे। तो क्या है ये, डेल्टा एन जो फॉरवर्ड डिफरेंस ऑपरेटर है उसको अगर हम एन बार अप्लाई करते हैं इस फैक्टोरियल फंक्शन पर तो क्या आता है, हमारा आता है एन फैक्टोरियल एच की पावर एन। और एक और हमें लाना है and delta N plus one, अगर एन प्लस वन बार अप्लाई करते हैं डेल्टा को तो एक्स की पावर एन, ये हमारा फैक्टोरियल फंक्शन है, ये कितना हो जाएगा जीरो। तो ये दोनों प्रूव करके लाने हैं। कैसे प्रूव होगा ये, तो हमें पता है, क्या पता है, आपने डेफिनेशन डेल्टा की पढ़ी रखी है, फॉरवर्ड डिफरेंस ऑपरेटर बता रखा है मैंने। तो डेल्टा एक्स की पावर, पहले प्रूफ लिख देते हैं, डेल्टा एक्स की पावर एन, ब्रैकेट में लिखते हैं हमेशा इस एन को factorial notation में, तो कितना हो जाएगा, क्या बताया मैंने आपको, डेल्टा एफ एक्स इक्वल क्या होता है, f x plus h minus f x, ठीक है। तो यही फॉर्मूला हम लगा देंगे, हमारा डेल्टा एफ एक्स का फॉर्मूला है। तो जब यहाँ पर लगाएंगे तो ये हो जाएगा हमारा x की जगह x प्लस एच रख देंगे और ये हमारा n, ठीक है, माइनस ये हो जाएगा हमारा x की पावर n, ये हमारा फैक्टोरियल फंक्शन हो गया। अब जब इसको हम खोलेंगे तो किस तरीके से खुलता है, यही फॉर्मूला अभी जो बताया है ये वाला, इसी से हम खोल देंगे। अब यहाँ पर x की जगह हमारा क्या है, x प्लस एच, तो x की जगह x प्लस एच रखते चलेंगे तो हमारा होता है फॉर्मूला x प्लस एच, ये x की जगह हो गया x प्लस एच, फिर आएगा हमारा x माइनस एच आता है तो x की जगह x प्लस एच है माइनस एच, फिर आता है हमारा x plus h minus two h, फिर ये डेड डेड डैश कहाँ तक जाता है हमारा x plus h minus n minus one h तक, ठीक है। ये बार इसलिए लगाया है क्योंकि इसका मतलब है ब्रैकेट, जो माइनस का अगर मल्टीप्लाई करेंगे हम अंदर तो माइनस माइनस ये प्लस हो जाएगा, ठीक है। फिर हम इसकी वैल्यू भी लिख लेते हैं एक्स फैक्टोरियल एन की, इसकी कितनी आ जाएगी हमारी माइनस का साइन और ये एक्स फैक्टोरियल एन, एक्स की पावर एन, ये कितना हो जाएगा हमारा एक्स x minus h, x minus two h, और ये कहाँ तक जाएगी इसकी value, x minus n minus one h तक। ठीक है, ये यहाँ पर ब्रैकेट बंद। अब जब इसको सॉल्व करेंगे ये आ जाएगा हमारा x प्लस एच, इस h से ये h कट हो जाएगा तो यहाँ पर केवल और केवल क्या बचेगा हमारा x। ऐसे ही जब हम माइनस टू एच में और प्लस एच करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा minus h dash dash dash. इसको जब हम करेंगे तो हमारा आ जाएगा x, और जब ये हमारा इसमें करेंगे तो ये कितना हो जाएगा एन माइनस टू एच, क्योंकि ये हमारा क्या है, ये जब माइनस का अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा एन एच प्लस एच, और आगे भी हमारा क्या है एच, तो ये कितना हो जाएगा टू एच, तो minus n minus two h हो जाएगा। ठीक है, तो minus n minus two h. अब इसको ले लेंगे, ये तो सेम ही रहेगा, minus x, x minus h, x minus two h, dash dash dash. इससे एक वैल्यू पहले हमारी क्या होगा, यहाँ एन माइनस वन है, एन माइनस वन से पहले क्या होगा एन माइनस टू, तो एन माइनस टू एच, और हमारा लास्ट में क्या बचेगा x minus n minus one h. ठीक है, अब इसमें से हमारा कॉमन क्या आ जाएगा, इसमें से हमारा कॉमन आएगा, देखिए यहाँ पर x, x minus h, x minus n minus two h, ये पूरा यहाँ तक कॉमन आ जाएगा, इसमें से कॉमन निकाल लेंगे x, x minus h, x minus two h आएगा इसके बाद, फिर डेट डेट डैश कहाँ तक कॉमन आएगा x minus n minus two h तक। ठीक है, अब यहाँ पर क्या बचेगा हमारा ब्रैकेट, यहाँ बचेगा x प्लस एच माइनस, यहाँ पर हमारा क्या बचेगा, ये सब तो कॉमन आ गया, इधर बचेगा हमारा x minus n minus one पे बार एच। ठीक है, अब इसको सॉल्व कर लेंगे तो हमारा क्या आएगा, ये हो जाएगा x, x minus h, x minus two h, dash dash dash, x minus n minus two h, और ये हो जाएगा देखिए x plus h minus x से एक्स हमारा क्या हो जाएगा कट हो जाएगा, और जब माइनस का इधर मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा माइनस एन प्लस एच, तो ये पूरा क्या आ जाएगा हमारे यहाँ पर क्या बचेगा देखिए एच, और ये हो जाएगा हमारा minus n h plus h, h और एच हमारा कितना हो जाएगा एच और एच हमारा हो जाएगा टू एच, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये माइनस था, ये साइन इसमें ब्रैकेट था ये, तो माइनस का मल्टीप्लाई और होगा तो ये यहाँ पर माइनस एच हो जाएगा, और इसमें जब माइनस का मल्टीप्लाई होगा तो ये plus N, plus N H हो जाएगा, ठीक है। तो एच से एच हमारा क्या हो जाएगा, कट हो जाएगा, और इधर हमारा क्या बचेगा, सिर्फ और सिर्फ एन एच। तो एच से एच कट हो गया, इधर एन एच बचेगा। और ये वाला हमारा किसका फॉर्मूला बन जाएगा, ये वाला यहाँ पर एन माइनस टू तक है तो ये एक्स की पावर एन माइनस वन तक, वन का फॉर्मूला बन जाएगा, क्योंकि एक्स की पावर एन का होता तो यहाँ एन माइनस वन होता। अभी हमारा किसका है, एक्स की पावर एन माइनस वन का इक्वल, यहाँ पर हमारा कितना बचेगा, हमारा एन एच। तो ये पूरा क्या बन गया हमारा, जो डेल्टा एक्स की पावर एन है, फैक्टोरियल एन है, वो उसका फॉर्मूला क्या है, एक्स ब्रैकेट में N minus one N H, N H हम आगे लिख देते हैं एन एच, ये हमारा इसका फॉर्मूला बन गया। अब हमें किसकी वैल्यू चाहिए, डेल्टा एन की, और ये किसकी निकल कर आई है, अभी तक सिर्फ हमने एक बार डेल्टा अप्लाई किया है। अब हम अगर एन बार डेल्टा अप्लाई करेंगे तो क्या होगा, अब अगर हम दो बार अप्लाई करेंगे इसे, डेल्टा स्क्वायर कितना हो जाएगा हमारा, डेल्टा स्क्वायर एक्स ब्रैकेट में N equal delta dot delta x bracket में एन। तो डेल्टा एक्स ब्रैकेट में एन की वैल्यू कितनी है, फैक्टोरियल एन की वैल्यू है हमारी डेल्टा डॉट ये है हमारा N H x N minus one, इसको हमेशा ब्रैकेट में ही लिखते हैं फैक्टोरियल की वैल्यू को। तो एन एच बाहर ले लेंगे, ये हो जाएगा delta x N minus one. तो डेल्टा एक्स एन की वैल्यू क्या आती है हमारी, N H x N minus one. तो हम क्या कर देंगे, यहाँ पर एन माइनस वन है तो जहाँ पर भी हमारा एन है वहाँ हम एन माइनस वन रख देंगे। तो ये हो जाएगा एन एच डॉट इस वैल्यू में जहाँ पर भी एन है वहाँ एन माइनस वन रख देंगे, तो N minus one H x ये हो जाएगा एन माइनस टू। तो जो डेल्टा स्क्वायर एक्स एन की जो वैल्यू है वो क्या हो जाएगी, N N minus one H square x N minus two, ठीक है। सेम इसी प्रोसेस से हम आगे चलते जाएंगे और, और आगे हमारा क्या हो जाएगा, लिख देंगे proceeding, processing in the same manner. इसी तरीके से हम आगे बढ़, बढ़ते जाएंगे मैनर।
तो हमें क्या मिलेगा आगे, अब ये डेल्टा स्क्वायर तो delta n minus one x bracket n की वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारी एन। अब देखिए स्क्वायर में यहाँ पर एन माइनस वन तक आया तो एन माइनस वन तक कहाँ तक आएगा हमारा एन माइनस वन, ऐसे ही बढ़ता चलेगा ये एन माइनस टू, फिर ये डेट डेट डैश करके कहाँ तक पहुँच जाएगा, ये टू तक पहुँच जाएगा। डॉट एच की वैल्यू यहाँ पर जब टू थी तो ये स्क्वायर हुआ, तो जब यहाँ एन माइनस वन है तो एच की वैल्यू एन माइनस वन हो जाएगी और यहाँ पर हमारा ये एक्स है ही है, ठीक है। अब क्या होगा हमारा, ठीक है, एक्स हो जाएगा। यहाँ पर जब एन माइनस टू था, टू थी तो, और यहाँ पर एन माइनस वन है तो ये हो जाएगा n minus n minus one, तो एन प्लस वन, एन से एन कट हो जाएगा तो क्या बचेगा एक्स की पावर वन, तो ये एक्स हो जाएगा हमारा। और जब डेल्टा एन एक्स एन है तब क्या हो जाएगा हमारी ये वैल्यू कहाँ तक जाएगी, n n minus one dash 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 two dot h n minus one. अब यहाँ पर हम डेल्टा एक और बार अप्लाई करेंगे, ये तो कांस्टेंट टर्म था आगे आ जाएगा, तो ये डेल्टा एक्स। अब डेल्टा एक्स की वैल्यू कितनी होगी, देखिए n minus one dash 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 two dot h n minus one. Delta x की वैल्यू हमारी कितनी होगी, डेल्टा एक्स का फॉर्मूला होता है x plus h minus x, तो एक्स एक्स कट जाएगा, केवल केवल एच बचेगा, तो ये हो जाएगा n n minus one dot dot two dot h minus one dot h. तो ये प्लस करेंगे तो एच की पावर एन हो जाएगा, तो n n minus one dash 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 two dot h की पावर एन। ये वाला एन एन माइनस वन ये जा रहा है टू तक, ये किसकी वैल्यू हमारी टू डॉट वन, तो ये हमारा किसका फैक्टोरियल है, एन फैक्टोरियल। एन फैक्टोरियल को जब हम खोलते हैं तब यही तो आता है हमारा, तो एन फैक्टोरियल एच की पावर एन। तो डेल्टा एन एक्स ब्रैकेट में एन की जो वैल्यू है वो हमारी क्या निकल कर आ गई, एन फैक्टोरियल एच की पावर एन। तो एक तो हमें ये यही प्रूव करके लाना था, ठीक है। अब जब हमारी एक और प्रूव करना है हमें, जब डेल्टा एन प्लस वन है, यहाँ पर डेल्टा एन था, अगर एन प्लस वन है तो एक्स ब्रैकेट में एन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो। तो एक और बार डेल्टा अप्लाई कर देंगे, तो delta n plus one x फैक्टोरियल एन की जो वैल्यू है वो कितनी हो जाएगी हमारी, इसमें अप्लाई करेंगे एक और बार, तो ये किस तरीके से उतार लेंगे हम इसे, डेल्टा, और इसकी वैल्यू कितनी है हमारी एन फैक्टोरियल एच की पावर एन, एन फैक्टोरियल और एच की पावर एन। तो ये क्या हो जाएगा हमारा, ये कांस्टेंट टर्म है, तो इसमें से जब हम इसको माइनस करेंगे, या हमारा टर्म क्या होता है x plus h minus x, जो हमारा f x plus h minus f x delta f x की वैल्यू होती है। तो यहाँ पर तो हमारा एक्स है ही नहीं, तो इसीलिए जब हम एक्स प्लस एच रखेंगे एक्स की जगह तो भी हमारा एन फैक्टोरियल एच एन आएगा, और जब हम नहीं रखेंगे सिर्फ एक्स रखेंगे तो भी हमारी यही आएगी। तो इससे कट होकर कितना आ जाएगा, ज़ीरो। तो delta n plus one x n की जो वैल्यू हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी, ज़ीरो। ठीक है, तो ये हमारा पहला जो थ्योरम थी, पहला रिजल्ट था, वो हमारा प्रूव हो गया है। अब सेकंड देखते हैं। तो सेकंड है हमारा x की पावर माइनस एन ब्रैकेट में है, तो अभी हमने प्लस एन देखा था, अब माइनस एन। अगर माइनस एन होगा तो हम इसे किस तरीके से लिख सकते हैं, one upon x plus n h का फैक्टोरियल एन, ठीक है, ब्रैकेट में एन, इस तरीके से लिख सकते हैं इसे। तो कैसे प्रूव करके लाएंगे हम इसे, तो देखिए हमें पता है हम x की पावर ब्रैकेट में n को किस तरीके से लिख सकते हैं, हम इसे लिख सकते हैं x minus n minus one h x bracket में n माइनस वन। ठीक है, क्योंकि जब हम इसको खोलेंगे x n माइनस वन को खोलेंगे, इसको खोलेंगे तो इसका सारा का सारा फॉर्मूला इसका बन जाएगा, केवल और केवल हमारे पास क्या बचेगा, ये हो जाएगा। तो इसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं। अब करते हैं हम, जहां पर भी हमारा n है वहां पर हम क्या रख देते हैं, जीरो, फॉर n इक्वल जीरो के लिए। तो x जीरो इक्वल n की जगह जीरो पुट करेंगे तो x माइनस एन की जगह जीरो पुट करना है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये जीरो माइनस वन माइनस का मल्टीप्लाई होगा तो x प्लस वन हो जाएगा ये, और ये h होगा।
और जब यहाँ पर जीरो पुट करेंगे तो x की पावर माइनस वन हो जाएगा। तो x की पावर माइनस वन को हम किस तरीके से लिख सकते हैं, ब्रैकेट में माइनस वन को x की पावर जीरो और x के जो वैल्यू होती है, पहले देखिए आप x zero upon ये हो जाएगा x plus h। अब x की पावर जीरो की वैल्यू कितनी होती है हमारी, इसकी वैल्यू होती है हमारी वन, ठीक है। x की पावर जीरो की वैल्यू होती है हमारी वन, तो one upon x plus h, x की पावर माइनस के ब्रैकेट में वन की वैल्यू हमारी कितनी हो जाएगी, one upon x plus h. अब ऐसे ही x की पावर माइनस टू की फॉर हम n इक्वल वन के लिए देखते हैं, माइनस वन के लिए, तो जब n की जगह माइनस वन रखेंगे तो x की जगह n की जगह माइनस वन रखेंगे तो x की पावर माइनस वन ब्रैकेट में हमारा कितना हो जाएगा, x माइनस, अब यहाँ पर n की जगह हमें माइनस वन रखना है तो minus one minus one minus two और मल्टीप्लाई करेंगे तो ये प्लस का टू एच हो जाएगा, x की जगह माइनस वन तो ये हो जाएगा माइनस टू। फिर जब इसको सॉल्व करेंगे x की पावर ब्रैकेट में माइनस टू की वैल्यू निकालेंगे तो ये हो जाएगा x की power minus bracket one upon x plus two h. इसकी वैल्यू पुट कर देते हैं अब हम, x ब्रैकेट में माइनस टू इक्वल x की पावर ब्रैकेट में माइनस वन की जो वैल्यू है वो हमारी कितनी है, one upon x plus h, तो वही रख देंगे one upon x plus h, और ये हो जाएगा हमारा नीचे क्या बचा है हमारा x प्लस टू एच, ठीक है। इसी तरीके से हम आगे करते चलेंगे तो हमें क्या मिलेगा, माइनस टू आगे चलाएंगे तो हम माइनस एन तक पहुंचेंगे, तो x की पावर माइनस एन की जो वैल्यू है वो हमें क्या मिलेगी, one upon x plus h, यहाँ टू तक गई अगर टू है तो x प्लस टू एच, तो यहाँ पर अब हमारी ये चलते चलते कहाँ तक जाएगी, एन तक जाएगी, dot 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 x plus n h, ठीक है। और ये वाली जो हमारी वैल्यू है इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं one upon x plus n h की पावर ब्रैकेट एन, क्योंकि हमारा ये जो फॉर्मूला होता है ये हमारा इसी का फॉर्मूला है। यहाँ पर जब हम खोलेंगे ये देखिए x प्लस एन एच है और ये हमारा ब्रैकेट एन, इसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो माइनस होते हुए होते हमारी ये वैल्यू कहाँ तक गई है, प्लस एच तक गई है, तो ये x प्लस एन एच की पावर क्या हो जाएगा, ब्रैकेट एन, ठीक है। ये यही हमको प्रूव करके लाना था। देखिए x की power minus bracket n equal one upon x plus n h की पावर एन।
तो ये दोनों हमारे रिजल्ट कंप्लीट हो गए हैं। अब हमारा, हम डायरेक्ट फार्मूला क्या लिख सकते हैं, इनसे हमारे एक फार्मूला भी बनते हैं, जनरल फार्मूला क्वेश्चन भी आ जाते हैं। एफ एक्स की पावर अगर हम एन ले लें, फैक्टोरियल एन ब्रैकेट में है, तो क्या और लिख सकते हैं इसे हम f x, f x minus h, f x minus two h, dash dash dash, f x plus n minus one h, इसे हम इस तरीके से लिख सकते हैं। और अगर हम एफ एक्स की पावर माइनस के एन लें ब्रैकेट में, तो इसको हम क्या लिखेंगे, one upon f x plus h, f x plus two h, dash dash dash, f x plus n h. ठीक है, तो इसको हम यहाँ तक इस तरीके से लिख सकते हैं। तो आई होप आप सभी को ये लेक्चर समझ में आया हो, और अगर आपके लिए ये वीडियो थोड़ी भी हेल्पफुल है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। Thanks for watching.